पेरियर्स है तो एक नैशरल चीज लेकिन जब ये शुरू होता है तो महिलाओं में पहले से ही उदासी, डिप्रेशन के साथ ही पल-पल मूड बलदने तक की दिक्कते सामने आती हैं. आखिर क्या है इसकी वज़ा चलिए जानते हैं. मैं जनरली पेरियर्स के दौरान देखा गया है कि महिलाओं के जो मूड होते हैं बहुत जब भी चैंज हो जाते हैं. आदुरहत्या से लेकर के डिप्रेसिव मूड जो है पेरियर्स के दौरान ही बनता है. तो ये क्यों होता है? मैं इसे प्री मेंस्ट्रोल सिंड्रोम कहते हैं. कुछ लोगों में ये जादा मात्रा में भी मिलता है. जिसे डिस्ट्रोफिक डिसॉर्डर होते हैं. ये मेंली जो है ये हॉर्मोनल एफेक्ट की वज़े से होता है. तो इसकी वज़े से कुछ ऐसे तत्व रिलीज होते हैं बोडी में. ये बहुत से वैरीड सिंटम्स होते हैं. इसमें शारीरिकर्ष जैसे की दर्द होना, कमर दर्द होना, मान स्पेशियों का दर्द होना या इवन जियाए सिंटम्स, कुछ लोगों को कब जी अचादा होती है, कुछ लोगों को जल्दी जल्दी लेटन जाना पड़ता है, डाइरिया होना लगता है, एक पेट में फूला फूला पन, सूजन, असहजता सी लगती है. गैस की दिक्कत होना, मूर्स बहुत रोना, बहुत इप्रेसिव लगना, म बहुत अच्छा एंवायरमेंट में रहना, और अपना जेनरल आक्टिविटी जो होती है हमारी, मतलब फिजिकल एकसराइज, हेल्दी इटिंग, हाइड्रेशन बहुत अच्छा मेंटेन करना, क्योंकि पानी की कमी बहुत बड़ा रीजन होता है हमारे दिन चलिया में, हमा करता है कि आपको कुछ दवाईयां या हॉर्मोनल थेरपी की नीट पड़े, तो उस हिसाब से दी जा सकती है यकीनन यह जानकारी आपको पसंद आई होगी, लखनोस से अंजली सिंग राचपूत की रिपोर्ट, लोकल 18